हिजबुला प्रमुक्न हसन नस्रला की मौत पर मिडिल इस्ट से लेकर रूस तक दुनिया दो धड़ों में बढ़ गई है एक तरफ जहां अमेरिका इस हमले का समर्थन करते हुए कहा कि आज सैक्डो अमेरिकी सैनिकों को न्याय मिल गया जिनकी जान हिजबुला के हमलों में चली गई थी वही इरान और रूस ने इस हमले को लेकर इस्राइल के खिलाप मोर्चा खोल दिया है हाला कि ये कोई नई बात नहीं है इरान और रूस शुरुआत से हमास हिजबुला और हुटी को समर्थन करते रहे हैं लेकिन अब रूस के विदेश मंत्री सरगेल लावरो का सयुक्त राष्ट में ये बयान इस बात की तस इस दवरान उन्होंने नसरला की मौत पर लिवनान के एक साथ एक जूटता से खड़े रहने की बात कही है लावरो का कहना है कि इसराइल ने नसरला को इसलिए मारा ताकि अमेरिका को इस शित्रे यूद में घसीटा जा सके हाला कि लावरो ने ये भी कहा है कि सत्या से शेत नितिक हत्या की कड़ी निंदा करते हैं हम एक बार फिर इस्राइल से आगरा करते हैं कि बहुत तकाल सैन्न कारवाई बंद कर दे लावरों ने आगे ये भी कहा कि जो इरान को उकसाना चाह रहे हैं उनकी मनशा अमेरिका को भी उकसाने की है और अगर ऐसा होता है तो पूरे इलाके में एक बहुत बड़ा युद्ध छिड़ जाएगा वहीं दूसरी तरफ रूस के विदेश मंत्राले ने भी हिजबुल्ला की मौत पर अपना अधिकारिक बयान जारी किया है रूस के विदेश मंत्राले ने नसरल्ला की मौत की निंदा की है साती कहा है कि इस्राइली पक्ष इस खत्रे को पहचानने में विफल नहीं हो सकता था लेकिन उसने लिबनानी नागरिकों की हत्या करने का कदम उठाया जिससे लगबग अनिवार रुप से हिंसा का एक नया विस्पोर्ट भड़केगा इसकी वज़े से बाद में होने वाले संगर्स के लिए इस्राइल पूरी तरह से जिम्मेदार होगा आपको बता दे कि नितन्याहू चाहते है कि नसरल्ला की मौत का बदला लेने के लिए इरान सीधे इस जंग में कुदे और इस्राइल को इरान के परमानों ठिकानों पर सीधा हमला करने का मौका मिले और इससे पहले इरान में हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के चीफ इसमाइल हानिया की मौत के बाद इरान बदला नेने की कसम खाई थी लेकिन इरान ने अभी तक इसका बदला नहीं लिया है और नसरल्ला की मौत के बाद इरान इसराइल पर सीधा हमला करने से कत्रा रहा है क्योंकि अब वो इसराइल की चाल समझ चुका है और यही बज़ा है कि वो खुद सीधा हमला करने की बज़ाए अन्य मुस्लीम देशों को इसराइल के खिलाब भड़का रहा है